हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? स्वागत है आप लोगों का फिर से मेरे एक नए वीडियो में। आज मैं आप लोगों को बताऊंगा गाइस कि अगर व्हाट्सएप में आप लोगों का video call आ रहा है, रिंग भी हो रहा है, लेकिन यहाँ पर आप लोगों को कोई भी डिस्प्ले में शो नहीं हो रहा है, ठीक है गाइस, रिसीव करने के लिए, तो इस प्रॉब्लम को आप लोग कैसे सॉल्व कर सकते हो गाइस, तो आज के वीडियो में मैं ही बताऊँगा आप लोगों को। इसलिए वीडियो को लास्ट तक देखिए और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए आप लोगों को यहाँ पर सेटिंग्स में जाना है। सेटिंग्स में जाने के बाद आप लोगों को नीचे स्क्रॉल डाउन कर लेना है। नीचे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इस ऐप्स का, देख सकते हैं ये रहा ऐप्स, इस पर क्लिक कर दीजिए। उसके बाद मैनेज ऐप्स पे क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर आप लोग नीचे स्क्रॉल डाउन करके व्हाट्सअप को ढूंढ लीजिए गाइस, ठीक है। तो व्हाट्सअप के एप्लीकेशन को ढूंढ लीजिए और यहाँ पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं यहाँ पर एक ऑप्शन है गाइस ऐप परमिशन का, इस पर क्लिक कर दीजिए और यहाँ पर से आप लोगों का सभी परमिशन को दे देना है, ठीक है गाइस। देने के बाद आप लोगों का प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। उसके बाद भी नहीं हुआ तो बैक आ जाइए और यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिलेगा इस नोटिफिकेशंस का, देख सकते हैं यहाँ पर ये वाला जो ऑप्शन है नोटिफिकेशन का, इस पर क्लिक कर दीजिए। क्लिक करने के बाद देख सकते हैं बहुत सारा नोटिफिकेशन यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो आप लोगों को क्या करना है गाइस, अगर आपके फ़ोन में जो है नोटिफिकेशन ऐसे करके ऑफ है तब भी जो है आप लोगों को video call डिस्प्ले में देखने को नहीं मिलेगा। आप लोगों को क्या करना है गाइस, इन सब ऑप्शन को यहाँ पर से ऑन कर देना है। अगर आपका ऑप्शन ये ऑप्शन ऑन है, अगर ये इसमें से दो तीन ऑप्शन ऑफ है तब भी आप लोगों को प्रॉब्लम देखने को मिल सकते हैं गाइस। तो सभी ऑप्शन को यहाँ पर से आप लोग ऑन कर दीजिए, तभी जो है आप लोगों का नोटिफिकेशन आएगा व्हाट्सएप का और video call भी आप लोगों को देखने को मिल जाएगा, ठीक है गाइस। तो ऐसे करके जो है आप लोग अपने Poco M3 Pro 5G phone में video call notification को शो कर सकते हो। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो? अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिए। मिलते हैं कल एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।